प्रदेश में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे नवजो सिंग सिद्धू के विवादित बयान की तो वहीं शिवराश सिंग के पलटवार की और शिवराश सिंग के विवादित बयान की ऐसा हो नहीं सकता है कि चुना हो रहा है प्रदेश में और विवादित बयान ना हो और नौजो सिंग सिद्धू के बारे में तो कहा जाता है कि जब भी वो मंचपर्ज होते हैं कोई नो कोई मीडिया की सुर्खिया अपने आप बन जाती है यू कहें कि कभी कभार जिस तरह से वो सेंचुरी मारते थें उसी कुछ लहजे में वो विवादित बयान भी दे देते हैं कई बार तो अपनी पालिटी की मुसिबत बड़ा चुके हैं चुनाव आयोग ने उन पर 75 घंटे का बेन जरू लगा था लेकिन इन सब का असर उन पर नहीं देखने को मिला जी हां मैं बात करो भोपाल में राजदानी भोपाल में दिगविजेंसी के लिए चुनाव प्रचार करने आयें कॉंग्रेस के स्टार प्रचारक नवजो सिंग सिद्दू ने अपने ही अंदाज में ठोको ताली और चक्के वाली जो उनकी एक पूरी तरह से एक जुपयायन बाजिया रहती है वो एक बार फिर देखने को भी और नवजो सिंग सिद्दू ने आज कुछ इस तरह का उन्होंने साफ़तोर पर निशाना साथ दिया और कहा कि पीम मोदी को चक्का मार के बाउंडरी के बाहर फिक दो हाला कि ये विवादित बयान जरूर था लेकिन नवजो सिंग सिद्दू भी अपने इसी तरह के बयान बाजियों के लिए जाने जाते हैं आपको सबसे पहले सुनाते हैं नवजो सिंग सिद्दू ने क्या कुछ कहा प्रधान मंतरी मोदी के लिए जिससे वो मिडिया की सुर्ख्यों में आ गए और कहीं न कहीं भारती जंता पार्टी के निशाने पर भी आदे हैं आईए सबसे पहले आपको सुनाते हैं नवजो सिंग सिद्दू का वो बयान जब जवान था अभी भी जवान हो इससे कम तो छक्का मारता था बहुत बांडरी पार ओ गई ओ गई और तो इतनी ऊपर जाती थी एयर उस्टेस के हाल में लागिंट क्या दिए लेकिन तुम भोपाल वालो मुझसे तकड़े हो तुम मुझसे तकड़े हो ऐसा चक्का मारो कि मोधी को हिंदुस्तान के बाहर मारो तो ठोको ठोको ताली ठोको दोनों हाथ खड़े करो जिया आपने सुना हुआ एक बार फिर नौजो सिंग सिद्दू ने अपनी बयान बाजी के चलते भारती जंता पार्टी पर जोड़दार निशाना साधा लेकिन चुनाव है यहा अपनी निगाहें गडाय हुए हैं लेकिन नेता हैं कि बाज नहीं आते हैं फिर क्या था पलटवार का दोर शुरू हुआ और शिवरा सिंग चौहान ने बेबाकी दिखाते हुए नौजो सिंग सिद्दू पर ट्वीट से हमला बोल दिया और उन्होंने साफतोर पर कहा कि नौजो सिंग सिद्दू जी आपके दिन चले गए हैं और हम जानते हैं कि आजकल जो आप बेटिंग करते हैं वो पाकिस्तान की तरफ से करते हैं यानि फिर एक बार फिर भारती जनता पार्टी ने राष्टवादी विचारधारों को यहां मुद्दा बनाया और नौजो स पारी में बेटिंग और बॉलिंग और तगड़े बल्लेवाजी दोनों ही योद्दाओं के द्वारा देखने को मिली लेकिन यहीं नहीं रुका एक दिन पहले कि यदि हम बात करें तो शिवरा सिंग चौहान ने भी दिविजे सिंग पर निसाना साथ तेवे कहा यदि हमने करने दिविजे सिंग करने वाला यह उसमा को जी कहने वाला यह जाप ने सुना होगा किस तरह से शिवरा सिंग चौहान ने एक विवादित बयान दिया और कहा कि दिविजे सिंग का नाम अगर ले ले तो नहाना पड़ेगा बरहाल यह राजनिती है यहां बयानों के अपने अपने सियासी माइने होते हैं अपने वोडबेंग को खुश करने के लिए इन नेता पूरी तरह से जो एक मरियादा है उसे लांग कर इस तरह के विव स्टॉप नहीं लगा है लगातार सियासी पीच पर इस तरह की ताबड तोड़ बल्लेवाजी करते वे नजर आ रहे हैं बरहाल जनता को यहां पर निने लेना है कि किस बयान के साथ उन्हें जाना है और किसका विरोध करना है चूकि यह सियासत के दिन है और सियासी समर में इसी प्रकार के विवादित बयान आएंगे लेकिन इन सब से परे 5 साल का पूरा कारेकाल देखा जाना चाहिए और उसके हिसाब से वोटिंग होनी चाहिए इन सब बातों से तो एक ही बात समझ में आती है कि न कोई नीती है राजनीती में नहीं कोई धर्म हर तरह के बयान बाजी करते है नेता ताकि अपने वोट बेंग को खुश कर सके दोनों ही नेताओं के बयान का विरोध जदाना चाहिए चूकि मर्यादा लांग कर पिये मोदी के लिए की गई विवादित बयान भी उतनी ही खराब है जितनी शिवरा सिंग चोहान ने दिगविजय सीह के लिए कही क्योंकि राजनिती में मर्यादा हैं होना चाहिए इन दिनों जिस तरह से विवादित बयानों के चलते राजनिती का निचला अस्तर देखने को मिल रहा है और विवादित बयानों के चलते राजनिती अपने निचले इस तरह पर चली गई है इस तरह की सियासत पहले नहीं थी और इस तरह के बयानों से पूरी सियासत गर्मा गई है बराल इन ताजातरीन मुद्दों के साथ में हम फिर हाजिर होंगे अब निर्णे आपको लेना है आखिर आपको किसका विरोत करना है किसके पक्ष में वोड करना है चूकि सियासत में इस तरह की बयान बाजी तो आने व बना सकता है, सरकार बिगाड भी सकता है, तो सोच समझ कर मद्दान करें, इन नेताओं के भड़काओं भयान में नाये और विवेक से वोट करें, फिर हम आजे रोंगे, कल नहें ताजातरी मुद्दों के साथ, तब तक के लिए आप हमेशा बने रहें, एमपी न्यूस पे, नमस्कार!